दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि smart meter कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपके घर पे Measure करता है, कौन कौन सी डिटेल है जो कि वो Measure करता है और कौन कौन सी डिटेल है जो कि बिजली विभाग के सर्वर को वो सेंड करता है, या फिर कौन कौन सा डेटा है जो बिजली विभाग को आपका मीटर सेंड करता है। इसके अलावा हम लोग ये भी जानेंगे कि जो भी हमारा पुराना मीटर था उससे smart meter में क्या नया है, कौन कौन से अपग्रेडेशन हुए हैं जो हमारे smart meter में अवेलेबल है जो कि पुराने मीटर में नहीं था। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इस बारे में बात करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जो सबसे पुराने मीटर आते थे वो होते थे इलेक्ट्रोमैकेनिकल मीटर, जिसमें कि आपको सबसे पहले आता था जो डायल वाला, जो जिसमें अलग अलग डिजिट के लिए अलग अलग डायल बना हुआ रहता था। वहाँ से आप सिर्फ अपना यूनिट देख पाते थे, मतलब आप सिर्फ उसमें रीडिंग देख पाएंगे, जो अभी आपका यूनिट कंजम्पशन है वो देख पाएंगे। उसमें भी आपको थोड़ा डिफिकल्टी हो रहा था क्योंकि आपको अलग अलग डिजिट के लिए अलग अलग क्लॉक देखना पड़ता था और वो फिर आपको नोट करना होता था। उसके बाद से इसको इम्प्रूव करके लाया गया इलेक्ट्रोमैकेनिकल में ही कुछ इस तरह का मीटर आप अपने डिस्प्ले पर देख रही है। इसमें आपको वो क्लॉक वाला सिस्टम खत्म हो गया, आपको एक सीरीज में आपको सारा डिजिट आपको दिखता है। बट इसमें भी प्रॉब्लम यही है कि आपका ये सिर्फ रीडिंग ही दिखाएगा, इसमें बाकी और कोई डिटेल नहीं देख सकते हैं। साथ ही इसमें जो आपका मैकेनिकल मूविंग पार्ट रहता था, जो एक डिस्क रहता था जो रोटेट करता था, उसको लोग आसानी से टेम्पर कर देते थे, या चाहे वो कोई मैग्नेट रख देते थे या फिर कुछ भी अंदर डाल दिए तो उसके वजह से वो आपका कंजम्पशन रुक जाता था और बिजली की चोरी होती थी। तो इसको बंद करके जो रोटेटिंग पार्ट था उसको हटा दिया गया। उसके बाद से आया इलेक्ट्रॉनिक मीटर, जिसमें आपका जो भी कोई भी रोटेटिंग पार्ट नहीं होता था, सारा अंदर का सर्किटरी इलेक्ट्रॉनिक रहता था और सामने जो आपका है डिजिट वो पुराने इलेक्ट्रोमैकेनिकल मीटर की तरह ही दिखता था। तो इसमें क्या है, कोई भी मूविंग पार्ट नहीं है, इलेक्ट्रोमैकेनिकल पार्ट नहीं है जो मैकेनिकल मैकेनिज्म पे काम करे। तो इसमें आपका टेम्परिंग थोड़ा कम हो गया, आप उस तरह से डायरेक्टली रोक नहीं सकते हैं इसको। बट इसमें भी एक डिमेरिट है कि आपको ये सिर्फ रीडिंग ही बताएगा, आपका कितना यूनिट कंज्यूम हुआ वही बताएगा, बाकी कोई डिटेल आपको नहीं पता चलेगा। उसके बाद आ गया डिजिटल मीटर। ये इलेक्ट्रॉनिक मीटर ही है जिसमें आपको सर्किटरी इलेक्ट्रॉनिक है और आगे डिस्प्ले में भी एलसीडी डिस्प्ले लग गया और उसमें बहुत सारी डिटेल जो है आपको दिखाया जा सकता था। उसमें आपका वोल्टेज हो गया, करंट हो गया, यूनिट हो गया, मैक्सिमम डिमांड हो गया। धीरे धीरे ये चीज़ें इंप्रूव होती गई और आगे आपको टेम्पर काउंट, लॉग्स, बहुत सारी डिटेल आपको ऐड होती है। जैसे जैसे मीटर अपग्रेड होते जाए, हर साल अपना जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आगे बढ़ी वो आपका नया नया मीटर आते गए, उसमें अलग अलग फैसिलिटी आते गई। उसके बाद आया Smart meter. इसमें क्या है, जो आपका डिजिटल मीटर था उसी में एक कम्युनिकेशन मॉड्यूल ऐड कर दिया गया और उसमें एक रिले या फिर सर्किट ब्रेकर ऐड कर दिया गया जो कि आपका रिमोटली काम कर सके, रिमोट पे कम्युनिकेशन के थ्रू वो आपका सप्लाई डिस्कनेक्ट कर सके, कनेक्ट कर सके। तो ये आ गया Smart meter जो कि डिजिटल मीटर से भी एडवांस हो गया, जो कि अभी सभी जगह लगाया जा रहा है, अभी वो प्रचलन में अभी मतलब स्टार्ट ही हुआ है, बहुत जगह अभी मैक्सिमम जगह पे डिजिटल मीटर ही है, अभी धीरे धीरे Smart meter लगना स्टार्ट हुआ है। दोस्तों Smart meter कैसे काम करता है, कैसे डेटा सेंड करता है, कैसे आपका लाइन डिस्कनेक्ट होता है, इसके ऊपर मैं एक ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। अभी हम लोग बात करते हैं कि Smart meter आपका कौन कौन से पैरामीटर को रिकॉर्ड करता है और जो कौन कौन से पैरामीटर को है जो बिजली विभाग को सेंड करता है। तो दोस्तों जो भी आपका Smart meter है जो वो डिजिटल मीटर की तरह ही आपके ऑलमोस्ट सभी पैरामीटर को रिकॉर्ड करता है। तो सबसे पहले यूनिट और के डब्ल्यू एच, ये तो आपका भेजता ही भेजता है। उसके बाद से के वी एच में भी रीडिंग भेजता है, आपका पावर फैक्टर भी भेजता है, मैक्सिमम डिमांड है वो भी भेजता है, हर महीने का क्या मैक्सिमम डिमांड हो रहा है आपका वो भेजता है। आपको इंस्टेंटेनियस वोल्टेज करंट भी होता है, कितना इंस्टेंटेनियस लोड चल रहा है, किस टाइम पे क्या लोड है, इसका डेटा भी बिजली विभाग जब चाहे आपके मीटर से एक्सेस कर सकता है। दोस्तों अभी तक जो भी हम लोग पैरामीटर देखें ये बेसिक पैरामीटर है जो कि डिजिटल मीटर जब से आया तब से ये सारे पैरामीटर अवेलेबल है। अभी जो Smart Meter लगा है उसमें क्या है, वो आपके टेम्पर काउंट को भी रिकॉर्ड करता है। हालांकि टेम्पर काउंट डिजिटल मीटर में भी रिकॉर्ड होता था, बट वो कभी कोई आपका मीटर चेक करने आएंगे बिजली विभाग से या फिर उसको स्पेशली चेक करेंगे तभी वो चीज़ चेक होती थी, उसको कोई ऐसे आसानी से देखता नहीं था या फिर कभी इंस्पेक्शन होता तभी कोई देखता था। अभी क्या है, Smart Meter में कम्युनिकेशन मॉड्यूल होने के कारण वो जब भी कुछ ऐसा इवेंट होता है, कोई भी टेम्पर होता है, तो उसका डिटेल वो सर्वर को सेंड कर देता है। तो जो भी ऑफिस में बैठे हुए हैं वो आसानी से देख सकते हैं, जो भी आपका छेड़छाड़ कर रहे हैं या गड़बड़ी कर रहे हैं वो घर बैठे वो एक्सेस कर सकते हैं, या फिर उसका नोटिफिकेशन वो लोग जनरेट कर सकते हैं और डिटेक्ट कर सकते हैं किसमें गड़बड़ी हो रहा है। उनके अलग अलग इंडिविजुअल देखने की जरूरत नहीं है, जिसमें उस तरह का केस होगा सिर्फ उसको वो इंस्पेक्ट कर सकते हैं। उस मीटर के लिए आपके घर पे आ सकते हैं, उसको चेक कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग वो जो भी कार्रवाई करना चाहें, जो भी फर्दर होना है वो कर सकते हैं। तो ये जो Smart Meter आपका स्टेटस टाइम टू टाइम भेजते रहता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम लोग इसी में जानने वाले हैं कि कौन कौन से पैरामीटर है जो Smart Meter सर्वर को भेजता है, क्योंकि बाकी डिटेल्स तो भेजता ही है वो सब लोग जानते हैं, इसमें कौन कौन से पैरामीटर भेज रहा है वो चीज़ हम लोग जानते हैं। सबसे पहला है कवर ओपन, यानी कि अगर आप किसी भी स्थिति में मीटर का कवर अगर ओपन करना चाह रहे हैं या फिर कवर कवर ओपन करते हैं, चाहे आप तोड़ के करें या फिर बहुत ही प्रिसाइजली उसको काट के करें, तो वो आपका मीटर वो डिटेक्ट कर लेता है कि कवर ओपन कर किया गया है। आपके मीटर के डिस्प्ले में भी कवर ओपन का सिंबल आने लगता है और उसका नोटिफिकेशन बिजली विभाग के सर्वर को भी चला जाता है। वहाँ पे भी कोई चाहे तो देख सकते हैं कि कौन कौन से मीटर का कवर ओपन किया गया है और वो इंडिविजुअली उस साइट को इंस्पेक्ट करके जो भी कार्रवाई है वो कर सकते हैं। दूसरा है मैग्नेटिक टेम्पर। मैग्नेटिक टेम्पर से अगर कोई मैग्नेट ला के या फिर वैसा मैग्नेटिक डिवाइस ला के आप वहाँ पे अगर करंट को इन्फ्लुएंस करना चाह रहे हैं या कुछ टेम्पर करना चाह रहे हैं तो वो डिटेक्ट मीटर कर लेता है कि वहाँ पे कुछ हाई पावर का मैग्नेट लाया गया है या कुछ इस तरह का डिवाइस लाया गया है जिसके वजह से उसका कंजम्पशन इफेक्ट हो रहा है, तो वो चीज़ मीटर डिटेक्ट कर लेता है और उसको टेम्पर भेज देता है। इसके अलावा बाकी डिटेल जो भी आपका मीटर का पावर कब कट रहा है, पावर फेलियर रिपोर्ट में आता है कि कब कब आपके मीटर में पावर नहीं था। जैसे मान लीजिए फीडर बंद हो गया, आपके एरिया में लाइन कटा हुआ, तो वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड करता है कि कब आपका मीटर का पावर बंद हुआ है, कब आपका पावर चालू किया गया है। इसके अलावा जो मीटर में ब्रेकर रहता है, रिले रहता है, जिसके कारण आपका सप्लाई कटता है और चालू होता है, उसका भी रिकॉर्ड मेंटेन होता है कि कब आपका लाइन कटा था, फिर कब लाइन चालू हुआ, कब आपका मतलब रिचार्ज किया, उसके अकॉर्डिंग लाइन रिचार्ज का डिटेल तो मीटर के पास नहीं रहता है, बट कब आपका लाइन कटा है, कब लाइन आपका चालू हुआ है, वो डिटेल मीटर स्टेटस मेंटेन करता है, वो रिकॉर्ड आपके सर्वर को सेंड करता है। अर्थ लोड अगर आपका है, मतलब अगर आपके घर में कोई लीकेज है या फिर कहीं पे शॉर्ट सर्किट है जिसके कारण अर्थ लीकेज हो रहा है, वो चीज मीटर डिटेक्ट करता है, वो आपके डिस्प्ले में भी दिखता है कि अर्थ लोड है कि नहीं, और वो सर्वर को भी इवेंट लॉग में दिखेगा, कोई चाहे तो एक्सेस कर सकता है कि इसमें अर्थ लोड आ रहा है कि नहीं। न्यूट्रल मिसिंग का इशू आ सकता है। न्यूट्रल मिसिंग का क्या मतलब है कि आपने न्यूट्रल लिया ही नहीं है, आपने सिर्फ फेज से कनेक्शन लिया है और न्यूट्रल को आपने अर्थ से कनेक्ट करके या कुछ इस तरह करके आप यूज कर रहे हैं, तो वो चीज़ पता चल जाएगा। फेज रिवर्सल, कभी कभी कनेक्शन उल्टा हो जाता है या फिर न्यूट्रल मिसिंग हो जाता है तो उस केस में भी फेज रिवर्सल का केस आता है। अगर आपके यहाँ ओवर वोल्टेज या अंडर वोल्टेज हो रहा है तो वो केस भी डिटेक्ट हो जाता है। वहाँ पे पता कर सकते हैं कि कुछ वहाँ पे ओवर वोल्टेज हुआ था या फिर अंडर वोल्टेज हुआ था या कुछ इस तरह का प्रॉब्लम हुआ था। तो ये सारी डिटेल हो गई जो मीटर आपके बिजली विभाग को सेंड करता है। इसके अलावा कुछ डिटेल है जो कि इसी डाटा से निकाला जाता है। जैसे अगर आपका कंजम्पशन पैटर्न क्या चल रहा है, अगर आपने मीटर में कुछ छेड़छाड़ कर दिया या फिर कुछ गड़बड़ी कर दिया तो वो लोग आपके पुराने डाटा को एनालाइज करके भी डिटेक्ट कर लेते हैं। जो भी आजकल ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर हैं या फिर डेटा एनालिटिक्स हैं जो आपके डेटा को एनालाइज कर लेंगे, वो वो डिटेक्ट कर लेंगे, एक पैटर्न डिटेक्ट कर लेते हैं कि आपका पुराना पैटर्न क्या था। मान लीजिए अगर पिछले साल आपका कंजम्पशन अधिक था, इस साल कम हो गया, तो उस तरह से करके वो कंज्यूमर को सॉर्ट कर लेते हैं किस किस कंज्यूमर में इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है। क्योंकि जिसका पैटर्न बिजली यूज करने का जो रहता है ऑलमोस्ट वैसा ही रहता है, हर बार वो उसी तरह का इस्तेमाल उनके यहाँ होता है। जैसे अगर गर्मी में किसी का एक ऐसी है तो पिछले साल जो कंजम्पशन होगा उसके अकॉर्डिंग ही होगा। अगर किसी में बहुत ज़्यादा अंतर हो रहा है तो वहाँ पे वो लोग सस्पिशन में वैसे कंज्यूमर को ले लेते हैं, उस कंज्यूमर के यहाँ इंक्वायरी चली जाती है, वहाँ पे लोग इंडिविजुअली जाके चेक कर लेते हैं कि वो सब कुछ सही है या फिर कुछ गड़बड़ किया गया है। तो जो भी डेटा मीटर सेंड करता है वो तो है ही, उसके अलावा जो आपका नॉर्मल डेटा अवेलेबल है उस डेटा से भी एनालाइज करके कुछ और भी चीज़ें फाइंड कर ली जाती है और उसके अकॉर्डिंग भी डिटेक्ट हो जाता है कि आपके यहाँ कुछ गड़बड़ी है या फिर सब कुछ ठीक है। तो Smart Meter आने से ये चीज़ें मतलब बिजली विभाग के लिए आसान हो गई है कि वो किसी भी मीटर का या किसी भी कंज्यूमर का डेटा को एनालाइज कर सके और वहाँ पे अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उसको डिटेक्ट कर सके, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होने की चीज़ है तो वो सॉल्व करे और या फिर अगर चोरी हो रही है तो उसके अकॉर्डिंग वो कार्रवाई करे। तो दोस्तों ये हो गया कि आपका Smart Meter कौन कौन से चीज़ें, कौन कौन से पैरामीटर रिकॉर्ड करता है और वो कौन कौन सी डिटेल बिजली विभाग को सेंड करता है। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई सवाल या सुझाव तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के नए नए वीडियोस लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।